हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल में। होप आप काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो अपना मैच रहेगा किस किस के बीच में, बड़ा मैच है RCB vs MI के बीच में। क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड टीम्स है, क्या प्रेडिक्शंस है, सब चीज़ें डिस्कस करने वाले इस वीडियो में। तो वीडियो को आखिर तक देखना है, तभी एकदम सब चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। और पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी टीम्स अपडेट्स गिवअवेज आपको वहां पर देखने को मिल जाते हैं। बाकी अभी चलते हैं अपने मैच के ऊपर। तो मैच होगा यहाँ से, अ, चिन्नास्वामी स्टेडियम में, अ, ठीक है। बात करते हैं अपने वेन्यू स्टैट्स की। अब चिन्नास्वामी के मैदान पर बहुत मैचेस खेले जा चुके हैं, 115 ओवरऑल हो चुके हैं, जिसमें कि 61 जीता बैटिंग सेकंड ने, 52 जीते बैटिंग फर्स्ट ने। यहाँ पर भी कहीं ना कहीं वैसे तो ऐसा रहता है ना कि चेज़ करने वाली टीम ज़्यादा जीतती है, आज भी जीत सकती है और ड्यू फैक्टर आने के चांस कम है, बट आज जो मेरे को लग रहा है कि हल्का फुल्का आ सकता है वहाँ पर ना, अ, वो एक चीज़ है। बाकी हाई स्कोरिंग मैचेस यहाँ पर हमेशा रहते ही है, बट स्टिल 170 180 के अराउंड आपको यहाँ पर स्कोर जो है बनते हुए दिख सकता है। बाकी अगर हम 22 सितंबर 2019 को यहाँ पर जो है सबसे पिछला मैच खेला गया था, जिसमें India ने 134, साउथ अफ्रीका ने बड़ी इजीली चेज कर दिया था टारगेट को। 6 विकेट पेसर के थे, 3 विकेट स्पिन के थे। 4 मई 2019 को आईपीएल का मैच हुआ था हैदराबाद आरसीबी के बीच में। हैदराबाद ने 175 बनाए, आरसीबी ने इजीली चेज किया टारगेट को, 8 विकेट पेसर के, 5 विकेट स्पिन के देखने को मिले थे उस मैच में। उसके बाद में 30 अप्रैल 2019 को मैच हुआ था, आरसीबी भाई, अ, पाँच पाँच ओवर का ही मैच था। हालांकि इस मैच का कोई रिजल्ट नहीं आया, बट इसमें विकेट ज़्यादा गिरे थे तो इस वजह से मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर। उस मैच में 5 विकेट स्पिन के थे, 3 विकेट पेसर के थे, हालांकि कोई जीता नहीं था इस मैच में, कैंसिल हो गया था एक ये। 24 अप्रैल 2019 को मैच हुआ था, आरसीबी ने देखोगे तो 202 बना दिए थे। मतलब हाँ, दो जो सही मैच आपको देखने को मिले हैं ना आईपीएल के, दोनों ही मैचेस में स्कोर जो है काफ़ी सही बना है। इसी वजह से मैं बोल रहा था कि इस ग्राउंड पर चिन्नास्वामी के मैदान पर स्कोर अच्छा बनता है, छक्के पड़ते हुए आपको बढ़िया दिख सकते हैं यहाँ पर ना। आरसीबी 202, पंजाब ने बनाए थे भाई 185, ये टारगेट चीज़ नहीं हो पाया था। पेसर्स के 8 विकेट थे, स्पिनर के यहाँ पर 3 विकेट मिले थे। लेग स्पिन यहाँ पर अच्छा करती है, आपने जब चहल था आरसीबी में तब भी आपने देखा होगा कि यहाँ पर विकेट वगैरह चहल काफ़ी सही जो है निकाल लेता था। बाकी ये तो है देखो रिसेंट मैचेस वेन्यू पर जो खेले गए, अब ओवरऑल जो विकेट्स है वो भी बता देता हूँ आपको। तो पिछले जो 4 मैचेस मैंने आपको दिखाए उसमें 16 विकेट स्पिन के थे, 25 विकेट आपको उसमें पेसर्स के देखने को मिलते हैं। वहीं पर पेसर्स फिर भी दोनों इनिंग में मैं बोलूँगा ठीक ठाक देखने को मिले हैं, मतलब तेरह इनिंग, अ, तेरह जो है विकेट था फर्स्ट इनिंग में, 12 विकेट उनके सेकंड में, तो बराबर है। बट स्पिन में आपको यहाँ अंतर दिख जाएगा और इस अंतर का सिंपल सा रीज़न है ड्यू फैक्टर जब होता था, ठीक है, क्योंकि ड्यू फैक्टर आता है तो उस केस में सेकंड इनिंग में फिर बॉल ग्रिप हो नहीं पाते स्पिनर से और उनको विकेट ज़्यादा मिलते नहीं है, और यहाँ पर छक्के भी बड़े पड़ते हैं स्पिनर को, ये भी एक बात है। बाकी 13 विकेट स्पिन के पहली इनिंग में, 3 विकेट स्पिन के सेकंड इनिंग में, तो मेक श्योर करना कि स्पिन के जो आप, अ, क्या कहते हैं स्पिन, अ, स्पिनर्स जो आप लेते हो टीम में वो फर्स्ट इनिंग के ज़्यादा लो, सेकंड के रखना है तो एक रख सकते हो, ज़्यादा पर भरोसा मत करना बस।
डुप्लेसिस विराट कोहली ओपन कर सकते हैं। एक चीज़ ये हो सकता है यहाँ पर कि भाई ये किसी एक लाइक ब्रेसवेल को यहाँ से बाहर करके या फिर टोपली को बाहर करके ये खिला ले फिन एलन को, ठीक है। और फिन एलन अगर खेलेगा तो वो करेगा ओपन, विराट कोहली शिफ्ट हो जाएगा फिर नंबर तीन पर, और सुयास प्रभु देसाई फिर होगा बाहर, इसकी जगह पर एक आ जाएगा इंडियन बॉलर। तो ये चेंज बेंगलोर की टीम में हो सकता है, बट मेरे को जो लगता है ये कुछ आज के लिए प्लेइंग इलेवन रह सकते हैं जिसमें कि विराट कोहली और फाफ डु प्लेसिस करेंगे ओपन। और इस बार विराट कोहली का अगर देखा जाए तो भाई रिसेंट फॉर्म अच्छा दिख रहा है यहाँ से, ठीक है, तो लेना जो है इंपॉर्टेंट बन जाता है बढ़िया तरीके से। बाकी लेना इंपॉर्टेंट तो बनेगा बनेगा, सी बी सी भी कर सकते हो, वो पहले वाली फॉर्म में नहीं है जब आ, क्या कह रहे आउट हो जा रहा था बार बार और रन नहीं बन रहे थे, इस बार बढ़िया फॉर्म में दिखेगा। इस बार आपको हो सकता है ये ऑरेंज कैप वाली दौड़ में भी लगे। बिल्कुल फाफ डु प्लेसिस ने पिछले दो मैच में तो जीरो बनाए, बट उससे पहले सेंचुरी वगैरह और हाफ सेंचुरी काफ़ी सही देखने को मिल रहे थे, तो एक अच्छी पार्टनरशिप की आप यहाँ से उम्मीद कर सकते हो। इनकेस अगर फिन एलन खेलता है तो वो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए सीवीसी बनेगा। बाकी सुयाश प्रभुदेसाई ठीक ठाक प्लेयर है, डिसेंट है, बस बहुत ज़्यादा उम्मीद है मेरे को सुयाश प्रभुदेसाई से यहाँ से है नहीं। आ, भाई ने किसी मैच में बॉलिंग की है, किसी में बैटिंग से ठीक किया, वैसा सीन रहा है। बाकी थर्टी थ्री सिक्सटी फोर का एक दो स्कोर है इनके। महिपाल लोमरोर ये बैटिंग और बॉलिंग फिलहाल के लिए तो वैसे दोनों कर सकता है, आ, बट मैं बोलूँगा डिसेंट स्कोर बना लेता है, मतलब हो सकता है आपको लोमरोर की तरफ से बीस पच्चीस देखने को मिल जाए। बहुत ही कम रेयर केसेस होते हैं जिसमें महिपाल लोमरोर की तरफ से बहुत बड़े स्कोर भी देखने को मिल जाए, जैसे पचास से ऊपर या फिर एक दो विकेट भी साथ में ले जाए, तो उस केस के लिए ग्रैंड लीग के लिए सी वी सी आप जो ट्राई कर सकते हो लोमरोर को। बाकी ग्लेन मैक्सवेल है पाँच पर। ग्लेन मैक्सवेल के रिलेटेड वैसे तो न्यूज़ ये थी कि फुल्ली फिट नहीं है, बट अभी न्यूज़ आ चुकी है कि फुल्ली फिट है, खेलेगा। बॉलिंग करने के चांसेस मेरे को थोड़े हल्के कम लग रहे हैं यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल से। बाकी पिछले कुछ मैचेस में उसने बॉलिंग की थी तो विकेट मिल गए थे, fifty four, twenty three, thirteen, twenty eight और यहाँ से आठ आठ का बीच में स्कोर रहा है। उसके बाद में माइकल ब्रेसवेल है, भाई रिसेंट मैचेस बहुत बढ़िया रहे थे, ये वाले मत देखना, इसमें आपको हर मैच में विकेट ब्रेसवेल की तरफ से देखने को मिलती है, तो ये बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है विकेट लेने में। ब्रेसवेल ना बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है, हर मैच में कहीं ना कहीं एक विकेट तो निकाल के जाएगा ही जाएगा, और बैटिंग से भी रन बना देता है, जैसे India के अगेंस्ट में जब इसने ओडीआई में सेंचुरी मार दी थी। बाकी दिनेश कार्तिक है, ये एज अ फिनिशर रोल ही रहेंगे, तो रखना हो तो रख सकते हो, अदरवाइज विकेट कीपर ऑप्शन में आपके पास में ईशान किशन अवेलेबल है मुंबई की तरफ से। शाहबाज अहमद खेलता हुआ दिख जाएगा, बैटिंग से शायद वैसा नहीं करेगा जैसा आप यहाँ fifty nine, forty eight, forty three वाला स्कोर देख रहे हो, बट बॉलिंग से हो सकता है एक दो विकेट ये बीच बीच में निकाल ले। उसके बाद में Reece Topley left arm pacer bowler अच्छा है, रिसेंट में थोड़ा इंजर्ड रहा तो खेला नहीं था, बट उससे पहले विकेट्स वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से निकाल रहा था। अब आते हैं हर्षल पटेल के ऊपर। हर्षल पटेल हमारा छोटा डेल स्टेन मान सकते हो, ठीक है, बाकी ये बॉलिंग करेगा और हो सकता है विकेट निकाल ले, बट ये ध्यान रखना कि हर्षल पटेल को चिन्नास्वामी के मैदान पर बहुत मार पड़ती है, ठीक है, और रन बहुत पड़ते हैं हर्षल पटेल को। उसके बाद में सिराज की बात आती है। सिराज भैया ने टी ट्वेंटी में तो इतना कुछ खास नहीं किया पिछले अगर मैचेस कुछ देखे जाए तो, बट अगर बात की जाए जब ओडीआई खेल रहा था तो बहुत बढ़िया कर रहा था। बाकी बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है सिराज की, तो शायद आपको उतने रन जो पहले खाता तो वो खाते हुए ना दिखे, विकेट वगैरह आपको निकालते हुए दिख जाएगा। तो लेना इंपॉर्टेंट यहाँ से बनता है स्पेशली सिराज को।
उसके बाद में ब्रेसवेल आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है, इधर से Virat Kohli and du Plessis important बनते हैं टीम में लेने के लिए। तो ये कुछ कहानी इनकी पूरी प्लेइंग इलेवन की सब चीज़ें। बाकी अब आगे बात करें पूरे ओवर कौन डालेगा, सिराज, हर्षल पटेल, टोपले, शाहबाज अहमद और उसके बाद में ब्रेसवेल जो है इनके पास में बॉलिंग ऑप्शन है। रेयर केस हो सकता है ये ग्लेन मैक्सवेल को यूज़ कर ले और लोमरोर को यूज़ कर ले, बट उस चीज़ के चांस थोड़े कम ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। आ, बाकी इधर से ब्रेसवेल पूरे चार डाल सकता है, शाहबाज अहमद की बात की जाए पूरे चार डाल सकता है, टोपले के चार, हर्षल पटेल के चार, सिराज के चार। और अगर किसी के फिर इनकेस ओवर कम होते हैं तो जो मेरे को लगता है शाहबाज अहमद के फिर यहाँ से भाई ओवर कटेंगे अगर लोमरोर या मैक्सवेल ने बॉलिंग की तो, जिसके चांस जो मैं ऑलरेडी बता चुका आपको थोड़े कम ही रहेंगे इधर से। तो ये कुछ हो जाती है बेंगलोर की तरफ से पूरी कहानी। शुरुआत में कौन डालेगा, शुरुआत में आपको सिराज और टोपले डालते हुए नजर आ सकते हैं। डेथ बॉलिंग में हर्षल पटेल, सिराज और टोपले एक एक ओवर। उसके बाद में आते हैं मुंबई इंडियंस की तरफ से जो पूरी प्लेइंग इलेवन इनकी रह सकती है। तो इधर से क्या है, रोहित शर्मा, ईशान किशन ओपन करने वाले। कैमरन ग्रीन का थोड़ा बैटिंग ऑर्डर है, यहाँ पर कंफ्यूजन है कि भाई कौन खेलता है कौन नहीं, क्योंकि तिलक वर्मा भी तीन पर खिला सकते हैं और कैमरन ग्रीन को फिर पाँच पर शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये एक जो बैटिंग ऑर्डर है ये थोड़ा इंटरचेंज यहाँ पर हो सकता है। तो प्लेइंग इलेवन फाइनल जब होगी आएगी तब देख लेंगे। आ, बाकी अभी के लिए ग्रीन को मानकर चल सकते हो। हालांकि ग्रीन का परफॉर्मेंस पिछले कुछ मैचेस में ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है, बट यहाँ पर बहुत ज़्यादा उम्मीद है कैमरन ग्रीन से कि बैटिंग बॉलिंग दोनों चीज़ों से पूर्ण देगा, तो ग्रीन से बॉलिंग में से कराई जा सकती है। बैटिंग ये ठीक ठाक कर ही लेता है। बाकी उसके बाद में सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी, चाहे ओडीआई में कैसा भी खेल के हो भाई, टी ट्वेंटी में एकदम नंबर वन है। तो सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी में अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, स्पेशली आईपीएल में बिल्कुल नहीं कर सकते, सीवीसी ऑप्शन बनेगा आपके लिए। रोहित शर्मा, किशन चलेंगे नहीं चलेंगे वो आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि इनके रिलेटेड कुछ अलग स्टैट्स है आपके लिए। तिलक वर्मा काफ़ी अच्छा बैट्समैन, लास्ट सीजन ही दिखा दिया था, रन्स वगैरह काफ़ी अच्छे से बना लेता है, तो बिल्कुल टीम में अगर रखना चाहो जगह बनती है रख लेना, कोई दिक्कत नहीं, नो डाउट। तीन पर खेलेगा तो और ज़्यादा बेहतर बनेगा। उस केस में तो मैं बोला ग्रैंड लीग भी, ग्रैंड लीग में सीवीसी भी आप इसको कर सकते हो। टिम डेविड आएगा थोड़ा नीचे, बीच बीच में बहुत बढ़िया स्कोर करता हुआ दिखेगा, अदरवाइज पंद्रह बीस के राउंड आपको बंदा आता हुआ दिख जाएगा। Hrithik Shokeen right arm off break है, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट तो नहीं है विकेट लेने में। लास्ट सीजन में जब खिलाया गया था तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस तो ऋतिक शौकीन ने नहीं दिखाया था। उसके बाद में कार्तिक है, और एक चीज़ और कि यहाँ से ना उतने कुछ लेफ्ट हैंड बैट्समैन है भी नहीं सामने वाली टीम में। विराट कोहली है, डू प्लेसिस है, लोमरोर है एक, हाँ लेफ्ट हैंड बैट्समैन में लोमरोर जरूर आ जाता है, बाकी और ज़्यादा नहीं है, मैक्सवेल वगैरह, तो इतनी ज़्यादा दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ऋतिक शौकीन से इतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगा सकते। बाकी कार्तिकेय रहेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, उतने ज़्यादा कंसिस्टेंट ये भाई भी नहीं है, बीच बीच में विकेट लेस जाते रहते हैं। जोफ्रा आर्चर से बड़ी उम्मीद है, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी खेला था, दिखा दिया था, कमबैक अच्छा है, ओडीआई में विकेट निकाल कर आया है। उसके बाद में संदीप वॉरियर या फिर यहाँ पर एक और आ, क्या कहते हैं अविनाश खान, सॉरी अविनाश खान आरसीबी में, उनका नाम गलत ले लिया। संदीप वॉरियर या अरशद खान आपको यहाँ पर खेलते हुए दिख सकता है, ठीक है। और यहाँ से अगर विकेट देखी जाए तो I think Sandeep warrior ज़्यादा बेस्ट रहेगा, बट हो सकता है अरशद खान को खिला ले, बड़े इंपैक्ट रहे उसका ना आजकल। बाकी उसके बाद में लेफ्ट आर्म पेसर बैरनडॉफ, शुरुआत में आपको एक ना एक विकेट हो सकता है निकालता हुआ दिख जाए। देखो अगर ओपनिंग की एक विकेट गिर गई ना यहाँ से, चाहे फिर किसी ने भी ली, चाहे फिर वो आर्चर वॉरियर बैरनडॉफ किसी ने भी ली, श्रेयांश प्रभु देसाई हुआ, लोमरोर हुआ, ये I think फिर आपको जल्दी आउट होते हुए दिख सकता है अगर ओपनिंग पार्टनरशिप टूट गई तो। और अगर फिन एलन खेलने आ गया फिर तो बैरेंडोफ से थोड़ी ज़्यादा उम्मीदें लगा लेना विकेट निकाल लेंगे ना एक से दो। तो ये हो जाती है मुंबई इंडियंस की तरफ से पूरी प्लेइंग इलेवन। अब इधर से इंपॉर्टेंट पिक्स की बात की जाए तो Rohit Sharma, Ishan Kishan, Cameron Green, Surya Kumar Yadav and bowling option में आर्चर है और बैरेंडोफ है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स बनते हैं। अब एक और देख लेते हैं कि बॉलिंग पूरी कौन कौन कराएगा। इनके पास में बॉलिंग ऑप्शन में बैरेंडोफ है, वेरियर है, आर्चर है, कार्तिकेय है, ऋतिक शौकीन है और यहाँ से कैमरन ग्रीन है। तो प्रॉपर छह बॉलर इनके पास में, जिसमें कि अगर ओवर कटने की बात है, वैसे सब देखो तीन चार ओवर यहाँ पर डालते हुए देख सकते हैं, स्पेशली आर्चर, बैरेंडोफ और उसके बाद में क्या कहते हैं वॉरियर आपको मोस्टली चार चार ओवर यहाँ से डालते हुए दिखेंगे। बाकी की जो बात आता है क्या कार्तिकेय, शौकीन और यहाँ से ग्रीन, I think ये मिलकर भाई आठ ओवर डाल सकते हैं, ठीक है, तीन चार तीन चार ओवर सबके हिस्से में आ सकते हैं। उसके बाद में आते हैं शुरुआत में कौन डालेगा वो भी बता देता हूँ। आर्चर, बैरेंडोफ आपको शुरुआत में डालते हुए दिख सकते हैं। वेरियर भी कहीं ना कहीं पावर प्ले में एक ओवर लेके आ सकता है, चांस थोड़े कम है बट हो सकता है बिल्कुल। अब आते हैं नेक्स्ट निकल कर कि इनके बेंच प्लेयर कौन कौन से। इनके बेंच में ना कुछ एक बहुत बढ़िया प्लेयर निकल कर आता है। विष्णु विनोद डिसेंट है, क्या कहते हैं वधेरा भी कहीं ना कहीं डिसेंट ही रहेगा, भाई ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला है, ज़्यादा टी ट्वेंटी मैचेस तो इनके थे नहीं। डेवाल्ड ब्रूइस, अब इसको देखना होगा ये खेलेगा किसकी जगह, क्योंकि चार मेरे को एकदम कंफर्म लग रहे हैं एमआई के ओवरसीज, तो डेवाल्ड ब्रूइस के खेलने के चांस थोड़े कम बन जाते हैं। बाकी उसके बाद में रमनदीप सिंह है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, लास्ट सीजन अच्छा खेला था। उसके बाद में राघव गोयल रहेगा, इनका कोई भी रिकॉर्ड अवेलेबल था नहीं। पीयूष चावला एक डिसेंट प्लेयर है, रिसेंट फॉर्म इनका भी अच्छा रहा है, डोमेस्टिक जो टी ट्वेंटीज इन्होंने खेले। शम्स मुलानी आ, अच्छा बॉलर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। उसके बाद में डुआन जेंसन है आ, जो कि खेले थे अभी साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में और विकेट्स वगैरह बीच बीच में निकाल लेते हैं, अच्छी पेस के साथ में डालते हैं। उसके बाद में यहाँ से अरशद खान है, तीन मैचेस तीनों में एक एक विकेट है। अर्जुन तेंदुलकर खिलाएंगे नहीं। बाकी उसके बाद में मधवाल है जो डिसेंट बॉलर है, ठीक ठीक है, मतलब एक एक विकेट वगैरह निकाल लेते हैं। तो ये कुछ एमआई की तरफ से। अब इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट कौन बनता है, आ, हो सकता है शम्स मुलानी को ये खिला ले कार्तिकेय की जगह पर, ठीक है, एक चीज़ ये हो सकती है। अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग में सीवीसी आप ट्राई कर सकते हो किसी एक टीम में शम्स मुलानी को, ज़्यादा में तो मत करना, बट किसी एक दो टीम में कर सकते हो। बाकी रमनदीप सिंह अगर खेले तो कर लेना, लास्ट सीजन जब खेला था तो अच्छे पॉइंट्स दे गया था। उसके बाद में आते हैं यहाँ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं आरसीबी की तरफ से। देखो आरसीबी के पास में ना एक बहुत बढ़िया पेस बॉलर है, जैसे आप एसआरएच में उमरान मलिक को देखते हो ना, अच्छी पेस के साथ में विकेट निकालते हैं, वैसे ही इनके पास में अविनाश इधर से अविनाश सिंह रहने वाला है। रिसेंट फॉर्म देखोगे उतना नहीं है, बट आपको जब देखोगे ना तो आपको आरसीबी के चैनल पर, आरसीबी के यूट्यूब चैनल पर एक क्लिप मिलेगी अविनाश सिंह की कि उन्होंने इसको कैसे ढूंढा कैसे कुछ, और बॉलिंग देखोगे तो अच्छी डालता है, मतलब 140 145 के आसपास पेस डालता है, तो थोड़ा और अगर लाइन लेंथ होगी तो बढ़िया कर सकता है। हो सकता है इसको मौका मिलेगा, मेरे को जो लगता है पूरे आईपीएल में करीबन दो तीन मैच में मौका मिलेगा, उनमें विकेट निकाल दे तो आगे भी शायद खेल जाए। तो अगर खेलता है तो ट्राई ज़रूर कर लेना अविनाश सिंह को। बाकी बात करें यहाँ से फैबियन एलन है ग्रैंड लीग के लिए सीवीसी, अनुज रावत कुछ ज़्यादा खास यहाँ से दिखा नहीं है और लास्ट सीजन जब खिलाया था तो भी कुछ ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रहा था। भंडागे है जो कि भाई ने रन बनाए किसी एक मैच में, किसी एक में एक विकेट निकाल लिया, मतलब ठीक ठाक सर है। डेविड विली ज़्यादा अच्छी फॉर्म में नहीं है। सिद्धार्थ कौल ये पहले वाला बॉलर नहीं रह गया। बाकी अगर देखा जाए तो जो इनकी ट्रॉफी होती है ना डोमेस्टिक वाली, स्टेट वाइज जब खेलते हैं तो नाम याद नहीं आ रहा मेरे को ट्रॉफी का क्या था, बट विकेट उस मैच में इन्होंने निकाले हुए सही तरीके से, चार पाँच चार पाँच विकेट बीच बीच में। बट आईपीएल में उतना वो इम्पैक्ट रहता था ना पहले सिद्धार्थ कौल का, वो नहीं है अब। उसके बाद में इनके पास में आ, क्या है, करण शर्मा है और ठीक ठाक विकेट निकाल लेता है, बट खिलाने वाले चांस कम है इसके। बाकी उसके बाद में आकाशदीप है, इन्होंने रिप्लेस किया है, आपको पता होगा। आ, बाकी विकेट वगैरह आकाशदीप ने बीच वाले मैचेस में एक तो निकाल रखे हैं। सोनू यादव है यहाँ से राइट आर्म मीडियम, तीन तीन विकेट बीच बीच में, बाकी एक एक विकेट के साथ में। रिसेंट फॉर्म अच्छा है। अविनाश सिंह है, उसके बाद में राजन कुमार है, आ, इनके बीच बीच में तो दो दो तीन तीन विकेट है, बाकी एक दो बार विकेट लेस भी गए, मतलब ठीक ठाक है, ले सकते हो अगर खेलता है तो। उसके बाद में यहाँ से हिमांशु शर्मा, जिनका कोई भी रिकॉर्ड जो है यहाँ से अवेलेबल है नहीं। तो ये हो जाती है कुछ आरसीबी की कहानी। अगर इधर से देखा जाए, जो आपके लिए बोल सकते हैं ना कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका, जैसे कल आयुष बदोनी था, तो वैसे ही आज के लिए अगर देखा जाए तो उसमें एक तो अविनाश सिंह निकल कर आ सकता है, एक उसके बाद में कहाँ चले गए हमारे भाई, एक राजन कुमार इधर से आ सकता है, और एक आकाशदीप अगर ट्राई करना चाहो तो खेलता है तो ठीक है। देन आते हैं नेक्स्ट निकल कर इधर से अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। तो 82 मैचेस आरसीबी ने इस ग्राउंड पर खेले हैं, विन रेट उनका अच्छा रहा है, 42 जीते, मतलब 50 से ऊपर ही है, 40 मैचेस ये हारे भी है। वहीं पर अगर एमआई की बात की जाए तो भाई उनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर बहुत ज़्यादा अच्छा है, तेरह मैचेस में से उन्होंने दस जीते हुए, और आज के लिए भी वैसे विन करने के चांसेस बढ़ेंगे, बट जो मेरे को लगता है ना, आर्चर को छोड़कर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉलिंग एमआई की तरफ से है नहीं, ठीक है, तो शायद वहाँ पर ये मात खा जाए। और आरसीबी के पास में एज यूजुअल उनके पास में अच्छे बैट्समैन यहाँ से निकल कर आ जाते हैं। बात की जाए इस वेन्यू पर तो इकलौता विराट कोहली आपको दिखता है, बट विराट कोहली भी पिछले तीन मैच में यहाँ पर फ्लॉप हो चुका है। जैसे कि यहाँ अगर हम देखते हैं चार मई 2019 को जब लास्ट मैच आरसीबी का यहाँ पर हुआ था, जो कि वो जीत गए थे चेज करते वक्त, विराट कोहली ने 16 बनाए थे। 24 अप्रैल 2019 को मैच हुआ, आरसीबी उस मैच में भी डिफेंड करते हुए जीत गई थी, उस मैच में विराट कोहली के थे तेरह रन। और 21 अप्रैल 2019 को जब मैच हुआ था आरसीबी सीएसके का, जिसमें कि आरसीबी एक रन से जीती थी, उस मैच में विराट कोहली ने बनाए थे नौ। मतलब विराट कोहली वैसे तो इस ग्राउंड पर हाईएस्ट रन स्कोरर है, बट बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं करता, ये ध्यान रखना। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई पचास साठ का एवरेज लेके घूम रहा हूँ, थर्टी सेवन का ही उनका सिर्फ यहाँ पर जो है एवरेज है। और पिछले तीन मैच देखे जाए जो 2019 में थे तो रन नहीं बनाए, बट अभी की जैसी फॉर्म चल रही है शायद आपको तीस चालीस के आसपास रन विराट कोहली की तरफ से देखने को मिल सकते हैं। बाकी अगर बात की जाए इस वेन्यू पर जो एमआई की तरफ से टीम रही है तो उधर से भी कुछ ज़्यादा वैसे है नहीं। रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव के रन आपको इस मैच में देखने को मिल जाते हैं, जिसमें एमआई डिफेंड करते वक्त जीत गई थी 28 मार्च 2019 को। 1 मई 2018 को मैच हुआ था आरसीबी एमआई का, इसमें आरसीबी डिफेंड करते हुए जीती थी नौ रन। और उसके बाद में यहाँ पर मैच हुआ था उन्नीस मई दो हज़ार सत्रह को, जिसमें कि केकेआर ने एक सौ सात बनाए थे। एमआई ने उस टारगेट को फोर्टीन ओवर में चेज कर दिया था, जिसमें रोहित शर्मा के ट्वेंटी सिक्स रन थे। मतलब रोहित शर्मा डिसेंट खेल लेता है। सूर्य कुमार एक मैच अच्छा खेला है, एक मैच खराब खेला है पिछले तीन में। और एक चीज़ क्या है कि जब जब आरसीबी एमआई का इस ग्राउंड पर मैच हुआ है तो उनमें से जो पिछले दो मैचेस रहे दोनों ही मैच डिफेंड करने वाली टीम ने जीते, चाहे फिर वो आरसीबी हो और चाहे फिर वो एमआई हो।
नेक्स्ट निकल कर आते हैं अपने बैटिंग लीडर्स के ऊपर। तो विराट कोहली जैसा मैंने बताया यहाँ पर हाईएस्ट रन स्कोरर है, सत्ताईस सौ से ऊपर रन है, thirty seven, thirty six point eight three का एवरेज है। और दिनेश कार्तिक अठारह मैच में टू सेवेंटी एट, बहुत बुरा खेला है दिनेश कार्तिक इस ग्राउंड पर, कोई एक दो इनिंग बहुत अच्छी है, अदरवाइज हर मैच में फ्लॉप है। उसके बाद में रोहित शर्मा 14 मैच में 263, 18.79 का एवरेज रोहित शर्मा का रहता है, मतलब रोहित शर्मा ने भी कुछ एक दो इनिंग अच्छी खेली है, अदरवाइज ये भी फ्लॉप ही है। और उसके बाद में आता है ग्लेन मैक्सवेल, ये ठीक है 45 के एवरेज के साथ में आठ मैच में 178, बट ये ध्यान रखना एक ही मैच में 113 बना दिए थे, बाकी के जो सात मैचेस हैं उसमें ज़्यादा रन्स नहीं देखने को मिले, पचास साठ के तकरीबन रन है सिर्फ। और देन आते हैं अपने बॉलिंग सेक्शन के ऊपर, तो पीयूष चावला चौदह मैच में पंद्रह विकेट, लेग स्पिनर अलग ही चलता है इस ग्राउंड पर ना, विकेट वगैरह उनको मिल जाते हैं, चाहे फिर वो महंगे साबित हो, चार ओवर में पचास खा ले बट विकेट निकाल लेगा। तो चौदह मैच में पंद्रह विकेट है, यही हाल चहल का रहता था, यही हाल यहाँ से पीयूष चावला का है। हर्षल पटेल चौदह मैच में ग्यारह विकेट और सिराज भाई आठ मैच में आठ विकेट के साथ में है। एवरेज आपको सभी का एकदम आसमान छूता हुआ यहाँ से मिलने वाला है। उसके बाद में आते हैं अपने हेड टू हेड के मैचेस पर, तो उसमें ऑब्वियसली एमआई जो है थोड़ा आगे निकल कर आ जाती है। बत्तीस मैचेस में थे तेरह आरसीबी और उन्नीस जीते एमआई की टीम ने। देन आते हैं नेक्स्ट अपना हेड टू हेड के ऊपर कि हेड टू हेड में क्या कहानी है। तो भाई इकतीस मैचेस में आठ सौ सत्ताईस रन है इधर से विराट कोहली का, एवरेज है twenty nine point five four का, तो यहाँ पर भी कोई पचास साठ वाला एवरेज नहीं है। रोहित शर्मा बाईस मैच में फाइव सिक्सटी सिक्स है, एवरेज है उनका भी ट्वेंटी नाइन का ही। सूर्य कुमार यादव दस मैच में टू एटी सिक्स, एवरेज थर्टी फाइव का है, जो सबसे इनका हाईएस्ट है एमआई की टीम में से अगर देखा जाए तो। ईशान किशन ने आठ मैच में दो सौ आठ बनाए, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक डिसेंट है। तो देखो विकेट कीपर सेक्शन में दूसरा ऑप्शन दिनेश कार्तिक है, जिनका रिकॉर्ड ईशान किशन से भी ज़्यादा खराब है, तो बेहतर होगा कि हम ईशान किशन को ही रख लें अपनी टीम में, ठीक है। बाकी बात की जाए और रोहित शर्मा की, तो इनका ठीक ठाक सा रहा है, मतलब वेन्यू तो बहुत खराब था, हेड टू हेड में फिर भी कभी कभार रन इन्होंने बनाए। अभी इनिंग वाइज में मैं आपको बता दूंगा, मैक्सवेल अच्छा खेलता है अगेंस्ट मुंबई, इक्यावन का एवरेज जरूर लेकर घूम रहा है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, हर्षल पटेल आठ मैच में सत्रह विकेट है भाई के, ठीक है, अगेंस्ट मुंबई आठ मैच में सत्रह विकेट। और उसके बाद में सिराज भाई है आठ मैच में आठ विकेट है, जैसा वेन्यू पर था। उसके बाद में इनिंग वाइज मैं सिर्फ आपको ऐसे ही दिखा देता हूँ क्योंकि इसकी ज़रा स्लाइड नहीं है आज अवेलेबल ना, हाँ, कुछ तो उसमें समझ लो कि लोचा हो गया। बट यहाँ पर देखोगे ना रोहित शर्मा भाई ने आ, क्या किया हुआ है भाई, बीच बीच में कभी कभार रन है, सेकंड बैटिंग में छब्बीस और यहाँ से पच्चीस है, बाकी फोर्टी एट फर्स्ट में बनाए हुए हैं, जीरो जीरो भी है, तो ठीक ठाक सा रहा है जैसा मैंने आपको बताया। हेड टू हेड में बात की जाए तो वहाँ थोड़ा सा बेहतर है, आ, यहाँ पर डबल डिजिट स्कोर आपको देखने को मिल जाता है, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते वक्त थोड़ा ज़्यादा कंसिस्टेंट है। सूर्य कुमार इस वेन्यू पर कभी चला है कभी नहीं चला है, चला है तो भी बैटिंग फर्स्ट में चला है और बैटिंग फर्स्ट में ही फ्लॉप भी हुआ है, दोनों केस है। वहीं पर अगर बात की जाए sixty eight, thirty one, seventy nine, twenty nine, ठीक है, बैटिंग फर्स्ट में भी बैटिंग सेकंड में भी सब में ठीक है। सूर्य कुमार यादव लेना इंपॉर्टेंट बनता है और जैसा अभी खेल रहा है वैसा तो ज़्यादा बनता है इंपॉर्टेंट। ईशान किशन वेन्यू पर पूरा फ्लॉप है। अगर बात की जाए हेड टू हेड में, वहां पर बैटिंग फर्स्ट में दो बार रन बनाए हैं, बैटिंग सेकंड में तीन बार जो है स्कोर देखने को मिल जाता है, इक्कीस पच्चीस नाइन्टी नाइन का सिर्फ एक बार फ्लॉप हुआ है। उसके बाद में जोफ्रा आर्चर वेन्यू पर खेला नहीं है, हेड टू हेड में दो बार विकेट है, दो बार फ्लॉप है। वहीं पर आते हैं अपना विराट कोहली के ऊपर, तो यहाँ से अगर देखा जाए तो भाई सोलह, पच्चीस, तेरह, नौ, इकतालीस, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा इनका पिछला आठ दस मैच का स्कोर। और वहीं पर अगर हेड टू हेड की बात करें, यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है। फर्स्ट बैटिंग करते वक्त थोड़ा फ्लॉप है, बट जब बात आती है चेज करने की तो विराट कोहली चेज मास्टर अच्छा किया हुआ है। उसके बाद में डू प्लेसिस है, इस वेन्यू पर चार मैचेस है जिसमें से तीन में बहुत बढ़िया खेला है, एक में फ्लॉप रहा है। स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते वक्त थर्टी थ्री और थर्टी का स्कोर है। उसके बाद में अगर बात की जाए हेड टू हेड की, यहाँ से भाई तीन बार अच्छे हैं, तीन बार फ्लॉप है, तो ठीक है। अ, बाकी बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड का यहाँ, अ, जहाँ रोल होगा ना वहाँ मैं बता दूंगा, अदरवाइज सिर्फ आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो इनकी वेन्यू और हेड टू हेड की, क्योंकि क्या है कि कभी batsman batting first batting second ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता नहीं है उस केस में। ग्लेन मैक्सवेल इस वेन्यू पर 113 बनाए सेकंड बैटिंग करते वक्त, 26 बनाए सेकंड बैटिंग करते वक्त, 25 बनाए बैटिंग फर्स्ट में, बाकी टाइम फ्लॉप है। स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते वक्त थोड़ा ज़्यादा फ्लॉप रहा है, जैसे चार रन छः रन, यहाँ पर जीरो पर आउट हो गया था। ऐसा नहीं है सेकंड बैटिंग में कभी फ्लॉप नहीं हुआ, यहाँ पर भी हुआ है, बट ज़्यादा कंसिस्टेंसी की बात आती है तो वो भाई ने यहाँ से बैटिंग सेकंड करते वक्त थोड़े ज़्यादा रन बनाए। हेड टू हेड की बात की जाए तो यहाँ पर 56, 39, 11 और 22 है, तो यहाँ पर भी बैटिंग फर्स्ट में ये जो हाईएस्ट स्कोर है 39 सेकंड में भी है। उसके अलावा हर्षल पटेल है, इस वेन्यू पर जो विकेट्स है उनके वो ज़्यादा यहाँ से देखने को मिले नहीं है, कभी कभार विकेट है, बहुत बार फ्लॉप भी रहा है, स्पेशली जब सेकंड बॉलिंग की है तो ज़्यादा फ्लॉप रहा है। और उसके बाद में अगर हेड टू हेड की बात करें, यहाँ तो भाई ने तहलका मचाया, दो wicket first batting sorry दो विकेट फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त, पांच विकेट फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त, उसके बाद में चार विकेट सेकंड में और चार, अ, तीन विकेट सेकंड बॉलिंग करते वक्त है। तो मतलब फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड हो, हर्षल पटेल के चलने के चांसेस ज़्यादा ही रहते हैं। दो बार फ्लॉप ज़रूर हुआ है और वो हुआ है सेकंड बॉलिंग में, ठीक है, बट वो ज़्यादा मैटर करेगा नहीं यहाँ पर। उसके बाद में मोहम्मद सिराज है, इस वेन्यू पर मोहम्मद सिराज ने जब जब विकेट लिया है वो लिया है भाई सेकंड बॉलिंग में, दो विकेट एक विकेट, यहाँ से फिर आपको दो विकेट जो है देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में यहाँ से भी आपको एक विकेट देखने को मिलता है। तो नॉर्मली सिराज के जो विकेट्स है वो सेकंड बॉलिंग करते वक्त है इस वेन्यू पर भी। और जब हम हेड टू हेड की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको जो ज़्यादातर उनके विकेट्स हैं वो सेकंड बॉलिंग करते हुए ही दिखते हैं। अ, बाकी दिनेश कार्तिक है, वेन्यू पर फ्लॉप है, ज़्यादा कुछ रन इनकी तरफ से है नहीं। हेड टू हेड में और ज़्यादा फ्लॉप है, एक इनिंग है सिर्फ इनके तीस रन की, बाकी ज़्यादा कुछ था नहीं। अब आ जाते हैं अपने प्लेयर बैटल के ऊपर। देखो प्लेयर बैटल की बात करें तो यहाँ से रोहित शर्मा जो अगेंस्ट हर्षल पटेल आठ बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। ईशान किशन अगेंस्ट ब्रेसवेल तेरह बॉल में दो बार आउट हुए, जब इनको वो, अ, India वर्सेस न्यूजीलैंड वाली सीरीज में ईशान किशन को आउट कर रहे थे ना, जहाँ पर बॉल इतनी इतनी स्पिन हो रही थी। वहीं बात की जाए आरसीबी की तरफ से तो ग्लेन मैक्सवेल अगेंस्ट आर्चर बारह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं, डू प्लेसिस भी अगेंस्ट आर्चर तेईस बॉल में यहाँ से दो बार आउट हो चुके हैं। अब आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर कि आज के लिए टीम हमारी क्या रह सकती है। बट अभी आते हैं अपने टीम के ऊपर। टीम की बात की जाए, ईशान किशन को हमने रखा है एज यहाँ से विकेट कीपर ऑप्शन में, दिनेश कार्तिक को तो मिस किया है ऑब्वियसली। बाकी Rohit Sharma, Surya Kumar, Virat Kohli, Faf du Plessis है। रोहित शर्मा की जगह पर रिस्क लेने वाले लोग ये चीज़ कर सकते हो, सेफ जाने वाले लोग रोहित शर्मा, रिस्क लेने वाले आप तिलक वर्मा देख लेना, अगर तीन पर आ रहा है तो वो ले लेना, अदरवाइज टिम डेविड वगैरह को आप ले सकते हो उस केस में। बाकी ब्रेसवेल है, ग्लेन मैक्सवेल है, कैमरन ग्रीन को रखा है, बेरेंडॉफ, आर्चर और फिर मेरे पास में सिराज है। हर्षल पटेल को मिस किया है, डिपेंड करता है वो कब बॉलिंग कर रहा है, ठीक है, उस केस में भी। बाकी अगर आ, मैं लेता हूँ हर्षल पटेल को तो उस केस में बेरेंडॉफ की जगह पर हर्षल पटेल को हम यहाँ से रख सकते हैं। तो ये हो जाती है टीम। कैप्टन क्या है विराट कोहली को, वाइस कैप्टन क्या है सूर्य कुमार को। दो बेहतर जो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन इस मैच में बन जाते हैं। बाकी काफ़ी लोग वाइस कैप्टन ग्रीन भी करने वाले हैं, करना चाहो तो कर लेना, but I think Surya Kumar, Virat Kohli इस पिच पर ऐसे मैदान पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो ये तो हो जाती है आज के लिए सब चीज़ें, teams teams and grand league and small league picks. बाकी आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी टीम्स अपडेट्स गिवअवेज आपको वहीं देखने को मिलते हैं।